नमस्कार, आज हम Satyam scam के बारे में बात करेंगे। 1987 में B.ramalinga raju ने अपने ब्रदर इन लॉ के साथ Satyam कंप्यूटर की शुरुआत की, जो कि एक हैदराबाद बेस्ड आईटी कंपनी थी। Satyam कंप्यूटर स्टार्ट करने से पहले B.ramalinga raju का कॉटन मिल का बिजनेस था। 1991-92 में Satyam कंप्यूटर बीएसई पर लिस्ट हो गई और 2001 में न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट हो गई। Satyam कंप्यूटर इंडिया के फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनीज में से एक थी और उसके लिए Satyam कंप्यूटर को और B.ramalinga raju को कई अवार्ड्स मिले थे। Satyam अच्छे ग्रोथ ट्रैक पर थी, पर रियल एस्टेट में चल रही बूम की वजह से राजू का ध्यान रियल एस्टेट की तरफ जाने लगा। हैदराबाद में भी रियल एस्टेट के रेट्स तेज़ी से बढ़ रहे थे, तो राजू ने तेज़ी से हैदराबाद और अलग-अलग जगह पर लैंड प्रॉपर्टीज़ खरीदना शुरू किया। मेटस इंफ्रा, जिसे राजू ने 1988 में शुरू किया था, और मेटस प्रॉपर्टीज़, इन कंपनीज के नाम पर, अपने फैमिली मेंबर्स के नाम पर और अपने नाम पर राजू प्रॉपर्टीज़ खरीदने लगा। राजू बहुत ही अग्रेसिवली प्रॉपर्टीज़ खरीदने लगा। जब राजू को प्रॉपर्टीज़ खरीदने के लिए और पैसों की ज़रूरत पड़ने लगी, तब राजू Satyam कंप्यूटर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मैनिपुलेट करने लगा, यानी उनमें हेराफेरी करने लगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कंपनी को एक्चुअल में 60 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर राजू 600 करोड़ का प्रॉफिट दिखाता था और ऐसा करके ये दिखाने की कोशिश करने लगा कि Satyam बहुत तेज़ी से ग्रो हो रही है। Satyam कंप्यूटर की लगातार दिख रही ग्रोथ और स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स के चलते Satyam की शेयर प्राइस बढ़ने लगी। उस बढ़ती हुई शेयर प्राइस पर राजू और राजू का भाई B.Rama Raju अपने शेयर्स बेचने लगे और अपने बाकी शेयर्स कोलैटरल यानी गिरवी रखकर उन पर लोन लेने लगे और उन पैसों से प्रॉपर्टीज़ खरीदने लगे। प्रॉपर्टीज़ खरीदने के लिए राजू ने करीब 365 कंपनीज खोली थी। राजू अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स इनके नाम पर ज़मीन खरीदता था। उनके फार्म में काम करने वाले लोग जिनकी तनख्वाह 4 से 5 हज़ार रुपये थी, उन्हें भी राजू ने उन 365 में से कुछ कंपनीज का डायरेक्टर बनाकर उनके नाम पर ज़मीन खरीदी और अपने बहुत सारे फ्रेंड्स को भी उन कंपनीज का डायरेक्टर बना दिया। मेट्रो मैन श्रीधरन का कहना था कि राजू के पास हैदराबाद के प्रपोज्ड मेट्रो रूट की इनसाइड इन्फॉर्मेशन थी, यानी पहले से ही राजू को उस मेट्रो लाइन का रूट पता था। राजू अग्रेसिवली उस प्रपोज्ड मेट्रो ट्रैक के नज़दीक की ज़मीनें खरीदने लगा, ये सोचकर कि जब मेट्रो लाइन बन जाएगी तब उस जगह के रेट्स कई गुना बढ़ जाएंगे और रियल एस्टेट से जो प्रॉफिट मिलेगा उसमें से कुछ पैसे Satyam में डालकर राजू ने दिखाए झूठे फाइनेंशियल फिगर्स जैसे कि सेल्स, प्रॉफिट एटसेट्रा और Satyam के एक्चुअल सेल्स और प्रॉफिट के गैप को आसानी से भर दिया जाएगा। Satyam कंप्यूटर का ज़्यादा सेल्स दिखाने के लिए राजू फेक सेल्स इनवॉइसेस बनाने लगा। राजू ने 7500 फेक सेल्स इनवॉइसेस बनाई थी। फेक सेल्स इनवॉइसेस बनाकर सेल्स हो गया ये तो दिखा दिया, but where is the profit? उस फेक सेल्स से मिला हुआ प्रॉफिट कहाँ है? तो उसके लिए राजू ने झूठे बैंक स्टेटमेंट्स दिखाकर फेक सेल्स से मिला हुआ पैसा बैंक में है ऐसा दिखा दिया, यानी बहुत सारा ऐसा कैश रिजर्व दिखाया जो एक्चुअल में था ही नहीं। कई सालों तक राजू इसी तरह लगातार सेल्स, प्रॉफिट्स और बाकी फिगर्स को बढ़ाकर दिखाता रहा। कंपनी की अच्छी ग्रोथ दिखाकर राजू इन्वेस्टर्स को कंपनी की ओर अट्रैक्ट करता रहा, जिससे Satyam कंप्यूटर की शेयर प्राइस बढ़ती चली गई और Satyam के प्रमोटर्स लगातार ऊंची प्राइसेस पर अपने शेयर्स बेचते रहे।
1999 में Satyam में प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग 24% थी। वहाँ से वो कम होते होते 2008 की एंडिंग तक सिर्फ 2% तक आ गई थी और उन पैसों का उपयोग उन्होंने प्रॉपर्टीज़ खरीदने के लिए किया। जैसे जैसे Satyam का ऑपरेशन बढ़ता चला गया, वैसे वैसे एक्चुअल फिगर्स और राजू ने दिखाई झूठी फिगर्स के बीच का फासला बढ़ता गया और वो फासला एक बड़ी अमाउंट बन गया। 2008 में आए रिसेशन के कारण रियल एस्टेट मार्केट में बहुत स्लो डाउन यानी मंदी आई और अच्छे प्राइस पर प्रॉपर्टीज बेचकर एक्चुअल फिगर्स और फेक फिगर्स का गैप फिल करने का राजू का प्लान फेल हो गया। उसके बाद गैप फिल करने के लिए राजू ने नया प्लान बनाया। इस प्लान के अनुसार Satyam कंप्यूटर मेटस इंफ्रा के 51% स्टेक्स और मेटस प्रॉपर्टीज के 100% स्टेक्स खरीदने वाली थी और राजू ने कहा था कि ये पैसा मेटस के प्रमोटर्स को जाएगा। मेटस इंफ्रा और मेटस प्रॉपर्टीज ये दोनों भी राजू फैमिली के ही बिजनेसेस थे। Satyam को उल्टा पढ़ोगे तो मेटस बन जाता है। राजू ने सोचा कि इस डील से ये दिखाने में मदद होगी कि एक्चुअल फिगर्स और झूठी फिगर्स में जो गैप था उन पैसों से इन दो कंपनीज को खरीदा गया है, जबकि एक्चुअल में कोई कैश ट्रांजैक्शन नहीं होगा क्योंकि वो दोनों भी राजू फैमिली के ही बिजनेसेस थे। इस तरह एक्चुअल फिगर्स और फेक फिगर्स के बीच का गैप फिल हो जाएगा। 16 दिसंबर 2008 को Satyam के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इस प्लान को तुरंत मंजूरी दी। शेयर होल्डर्स की परमिशन लिए बिना ही राजू ने इस डील को सैंक्शन कर दिया। लेकिन Satyam के इन्वेस्टर्स को यह डिसीजन कुछ ठीक नहीं लगी, स्पेशली Satyam के इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को। Satyam के इस डिसीजन के बाद Satyam के स्टॉक में जोरदार गिरावट हुई। यूएस के एक इन्वेस्टर ने Satyam के खिलाफ लॉसूट भी फाइल किया और न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर Satyam के स्टॉक में 55% की गिरावट हुई, जिसके दबाव में आकर Satyam ने मेटस प्रॉपर्टीज और मेटस इंफ्रा को अक्वायर करने का प्लान रद्द कर दिया। जैसे ही यह प्लान फेल हो गया, Satyam के चार इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स ने रिजाइन कर दिया। गैप फिल करने का राजू के पास ये आखिरी ऑप्शन था। उसे भी फेल होते हुए देखकर राजू ने 7 जनवरी 2009 को ये कन्फेस यानी कबूल कर दिया कि Satyam कंप्यूटर पिछले कई सालों से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को मैनिपुलेट कर रहे हैं। So let's have a look कि कैसे राजू ने फाइनेंशियल ईयर 2008-2009 के दूसरे क्वार्टर के रिजल्ट्स इन्फ्लेट किए थे। आप यहाँ देख सकते हो कि राजू ने दिखाया हुआ प्रॉफिट कंपनी के एक्चुअल प्रॉफिट से कई गुना ज़्यादा है। सिमिलरली एक्चुअल कैश डिपॉजिट और राजू ने दिखाए कैश डिपॉजिट में बहुत ज़्यादा फर्क है। इसी तरह राजू कई सालों तक Satyam के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मैनिपुलेट करता रहा। राजू ने बताया कि बैलेंस शीट के एक्चुअल फिगर्स और दिखाए गए फिगर्स के बीच 7000 करोड़ का गैप था। इसके बाद राजू के साथ साथ Satyam के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स और ऑडिटर्स पर भी सवाल उठने लगे कि कंपनी पिछले कई सालों से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मैनिपुलेट करती रही और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स और ऑडिटर्स को इसकी खबर भी नहीं, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है। Satyam का auditor PwC that is Price Waterhouse Cooper था, तो फिगर्स इन्फ्लेट होती रही और इतने सालों में पीडब्ल्यूसी ने एक बार भी इनवॉइसेस या बैंक स्टेटमेंट्स चेक नहीं किए। ऑडिटर का काम होता है कि कंपनी के पूरे हिसाब किताब की जांच करना और उनकी रिलायबिलिटी और एक्यूरेसी चेक करना। ऑडिटर एक तरह से शेयर होल्डर्स का रिप्रेजेंटेटिव होता है, पर यहाँ पर ऑडिटर ने भी शेयर होल्डर्स के साथ धोखेबाजी की।
अभी रिसेंटली सेबी ने पीडब्ल्यूसी पर दो साल का बैन लगा दिया। US stock market regulator SEC ने भी पीडब्ल्यूसी को सिक्स मिलियन डॉलर का फाइन लगाया। बाद में यह भी पता चला कि Satyam पीडब्ल्यूसी को आईटी इंडस्ट्री की बाकी कंपनीज अपने ऑडिटर को दे रही फीस से दुगनी फीस देता था। 9 जनवरी 2009 को राजू और उसके भाई B.Rama Raju को अरेस्ट कर लिया गया। इस scam के बाद गवर्नमेंट ने तुरंत Satyam पर नए बोर्ड मेंबर्स को अपॉइंट किया और Satyam को पूरी तरह कोलैप्स होने से बचाने की तैयारी की। गवर्नमेंट का प्लान था कि जल्द से जल्द कंपनी को सेल किया जाए। फाइनली टेक महिंद्रा ने Satyam को खरीद लिया। टेक महिंद्रा ने अप्रैल 2009 में Satyam के 51% स्टेक्स खरीद लिए और कंपनी का नाम महिंद्रा Satyam कर दिया। बाद में जून 2013 में महिंद्रा Satyam टेक महिंद्रा में मर्ज हो गई। सीबीआई रिपोर्ट के अनुसार राजू मनी लॉन्ड्रिंग करता था और पैसे पहले यूरोपियन कंट्रीज में भेजता था और बाद में वो पैसा इंडिया में रीरूट करवाता था और उन पैसों से राजू कई सारी बेनामी प्रॉपर्टीज खरीदता था। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने राजू के साथ 47 लोगों पर और राजू के 166 कंपनीज पर मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस लगाए और राजू और फैमिली की प्रॉपर्टी जब्त कर ली। सेबी ने राजू फैमिली पर इनसाइडर ट्रेडिंग के चार्जेस लगाए और उन्हें इनसाइडर ट्रेडिंग से मिला हुआ 1850 करोड़ का प्रॉफिट 12% इंटरेस्ट के साथ रिटर्न करने के ऑर्डर्स दिए। साथ ही 14 साल तक सिक्योरिटीज मार्केट में डील करने पर बैन लगा दिया। 10 अप्रैल 2015 को स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने राजू, उसके भाई B.Rama Raju, उस वक्त के सीएफओ यानी chief financial officer Srinivas Vadlamani, PwC के दो पार्टनर्स और पांच लोगों को सात साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई और राजू और उसके भाई को साढ़े पाँच करोड़ का फाइन लगाया। ये scam बाहर आने से पहले Satyam का बहुत बड़ा नाम था और Satyam इंडिया की फोर्थ लार्जेस्ट आईटी कंपनी थी। Satyam का स्टॉक निफ्टी और सेंसेक्स में भी शामिल था। 9 जनवरी 2009 को satyam computers के स्टॉक को निफ्टी और सेंसेक्स से निकाला गया। सितंबर 2008 में World Council for Corporate Governance ने Satyam को ग्लोबल पीकॉक अवार्ड से नवाजा और उसके चार ही महीने बाद Satyam का अकाउंटिंग फ्रॉड बाहर आया। Satyam के उस वक्त के सीएफओ श्रीनिवास वदलामनी और कुछ एग्जीक्यूटिव्स ने राजू ने यह scam कन्फेस करने के कुछ ही महीने पहले अपने Satyam के शेयर्स बेच दिए थे। राजू ने Satyam का फ्रॉड कन्फेस करने के बाद दो तीन दिन में ही Satyam की शेयर प्राइस एक सौ सत्तर रुपये से गिरकर साढ़े छः सात रुपये पर आ गई। इस scam के बाद Satyam की शेयर प्राइस गिरने की वजह से Satyam के इन्वेस्टर्स को 14,162 करोड़ का लॉस हुआ था। एलआईसी जो satyam computers में इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर था, उसे करीब 950 करोड़ का लॉस हुआ था। Satyam का संस्कृत में मतलब होता है ट्रूथ यानी सच, लेकिन Satyam के प्रमोटर्स ने जो किया उसमें कहीं पर भी Satyam नहीं था, बस असत्यम ही असत्यम था। राजू बस पैसा बनाना चाहता था और उसके लिए राजू ने मनी लॉन्ड्रिंग, इनसाइडर ट्रेडिंग और अकाउंटिंग फ्रॉड जैसे क्राइम्स किए। हमेशा एक बात ध्यान में रखना कि जब कंपनी के प्रमोटर्स अपने शेयर्स बेचते हैं तो यह आपकी ड्यूटी है कि आप चेक करो कि प्रमोटर्स अपने शेयर्स क्यों बेच रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस बेल बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे stock market के लेक्चर्स रेगुलरली देख सको और कोई भी लेक्चर या अपडेट मिस ना हो। हमारे साथ अपडेट रहने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके हमसे जुड़ सकते हो।
stock market के बारे में और जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट Finnovationz dot com visit कर सकते हो। हमारे नए वीडियोज़ और आर्टिकल से अपडेट रहने के लिए आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हो।